ऐसे मुंह बना के क्यों बैठी हो? तुम्हें आइडिया भी है तुम कितनी प्यारी लगती हो ऐसे?
सब्जेक्ट चेंज मत कीजिए। आपने मेरे पेरेंट्स को क्यों कहा कि मैंने आपको किस किया?
उनको पता नहीं कि हम लवर्स हैं, पर अब एटलीस्ट उन्हें एक हिंट तो मिल गई होगी। ये अच्छा ही है ना हमारे लिए, है ना?
मैंने कहा था ना, मैंने वादा किया था कि मैं उनसे बात करूंगी।
अगर वादा करती हो तो
वो मुझ पर ऐसे चिल्लाए जैसे कि मैं एक छोटी बच्ची हूँ। पता है मुझे, मेरी शाम को बैंड बजने वाली है।
वो कुछ नहीं कहेंगे। मैं आऊंगा वैसे भी डिनर के लिए।
डिनर?
हाँ।
आप सच में?
हाँ सच में।
आप धीरे धीरे मेरे परिवार का हिस्सा बनते जा रहे हैं।
तुम क्यों परेशान हो? मैं तुम्हारे लिए नहीं आ रहा, मैं वो डिलिशियस मीट बॉल्स खाने आ रहा हूँ, ठीक है?
मॉम एंड डैड की आज वेडिंग एनिवर्सरी है, इसलिए मैंने इससे बात की।
अच्छा हुआ तुमने मुझे बता दिया। मैं तुम्हारी मॉम के लिए एक बुके लेके आऊंगा।
एक दिन आपकी वजह से मैं पक्का फंस जाऊंगी। I am 100% sure. आप प्लीज बात करते वक्त थोड़ा ध्यान रखिएगा, वरना मैं मुश्किल में आ जाऊंगी।
नहीं नहीं, मैं ध्यान रखूंगा, बस तुम भी ध्यान रखना, ज्यादा एग्जैजरेट मत करना, कुछ गलत नहीं होगा।
मैं नहीं, आप करते होंगे एग्जैजरेट।
नो, मुझे तो बस मीट बॉल्स दे दो, बाकी मैं कुछ नहीं बोलूंगा।
मैं अपने बेटे के लिए चाय लाई हूँ। अब बताओ मेरे बेटे को डिनर में क्या खाना है? बोलो ना, बोलो।
आर्मी में मैंने हम्बल रहना सीख लिया है मॉम। आप मुझे कुछ भी दीजिए, मैं सब खा लूंगा, कुछ भी।
ओ मुजफ्फर, कम ऑन, तुम सिर्फ 3 दिन ही रहे हो वहाँ पर, मिलिट्री ट्रेनिंग तक भी नहीं रुक पाए। वो छोड़ो, उन्होंने मिलिट्री से निकाल दिया तुम्हें, बड़ा बन रहे हो।
निकाल दिया? बकवास बातें करना बंद करो तुम। मुझे निकाला नहीं, भेजा गया वहां से, ताकि मैं एक सिविलियन की तरह लोगों की मदद कर सकूं, उनकी सेवा कर सकूं अच्छे से। तुम देखना, मैं अपने देश के बहुत काम आऊंगा।
अरे मेरा प्यारा हैंडसम बेटा,
मॉम, ये आप क्या कर रही है? बस भी करिए, मैं अब बच्चा नहीं रहा, प्लीज। मैं अब बड़ा हो गया हूँ मॉम। मैं अपनी मिलिट्री सर्विस पूरी करके आया हूँ। अब मैं एक असली ताकतवर मर्द बन चुका हूँ मॉम। मिलिट्री सर्विस पूरी करने की वजह से मुझमें कॉन्फिडेंस आ गया।
मेरा बोल्ड मैन।
ओहो, क्या बात है, हमारा कमांडर वापस आ गया। Welcome commander, बहुत मिस किया मैंने आपको। कहाँ थे, कहाँ आप?
एहसान भाई, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? यहाँ क्यों आए हो तुम? बिन बुलाए मेहमान की तरह टपक पड़े हो। बेहतर होगा कि यहाँ से चले जाओ।
तुम यहाँ पर फिर से आ गए?
फिर से मतलब? क्या ये पहले भी आ चुके हैं यहाँ पर? मतलब मेरे जाने के बाद ये मोहल्ले में आकर लोगों को डराते फिर रहे थे? हाँ, मेरी एक बात कान खोलकर सुन लो मिस्टर एहसान भाई, मुजफ्फर अब इस मोहल्ले में वापस आ चुका है।
मुजफ्फर, अच्छे से बात करो। जब तुम यहाँ नहीं थे तब मिस्टर एहसान ने मेरी बहुत मदद की थी, इसलिए इनसे ऐसी बात मत करो बेटा, समझ रहे हो?
क्या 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 क्या? आपने इस इंसान को मेरी जगह लेने दी? मैंने कभी ऐसा सोचा भी नहीं था। आप ऐसा कैसे कर सकती है मॉम? मैं 3 दिनों के लिए बाहर क्या गया, इस मोहल्ले का तो पूरा नक्शा ही बदल गया है।
ए सुन, मैं बिजनेस के बारे में कुछ बात करना चाहता हूँ। तुम 2 मिनट के लिए बाहर आओगी? हाँ?
जाओ।
ओहो हो हो,
मैं जानता हूँ। वाह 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 वाह, नहीं तुम थू थू करना चाहती हो मुझ पर, सही कहा ना? मैं 3 दिनों के लिए आर्मी किया गया, सबने मुझे रिप्लेस करके रख दिया है। एहसान भाई ने मेरी जॉब ले ली, सब कुछ बदल गया है, मुझे बहुत दुख हो रहा है।
सिर्फ जॉब ही नहीं और कुछ भी।
क्या कहा?
ओ, मैंने तो कुछ नहीं कहा।
तुम्हें खांसी हो रही है? तुम मेरी लाइफ कोच हो आयहान, कोई सोल्यूशन ढूंढो, कोई बड़ा सा प्रोजेक्ट, कोई बड़ा सा प्लान बनाओ। Come on Ayhan.
तो मुजो एक काम करते हैं। मुजो सुनो, जब तुम गए थे।
पहले मैं जाती हूँ ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो।
Sanem, मेरे लिए थोड़ी अच्छी चाय बनवा दो और मेरे कमरे में ले आना। क्या मेरा सर दुख रहा है एक्चुअली।
ठीक है, मैं चाय बनाती हूँ, मुझे 5 मिनट दीजिए।
5 मिनट बहुत ज्यादा है।
नहीं गाइस नहीं, मैंने कहा ना हमें रोमांस वाले कॉन्सेप्ट के साथ जाना चाहिए।
नहीं डेरेन, हमें एडवेंचर चाहिए, ओके?
मैंने तुमसे नहीं कहा ना, मतलब नहीं।
मिस डेरेन, क्या आप जरा शांत रहेगी? लोग यहाँ पर काम करने आते हैं,
रोमांस से तुम्हें क्या प्रॉब्लम है?
डेरेन, रोमांस मर चुका है। तुम्हारा रोमांस का कॉन्सेप्ट सालों पहले एग्जीक्यूट हो चुका है, बहुत कॉमन है, इसलिए हमें कुछ और करना चाहिए।
क्या हो रहा है जान सकता हूँ?
ओविदो के प्रोजेक्ट पर हमारी थोड़ी बहस हो रही है। मिस्टर जान, मैं एक बात क्लियर करना चाहती हूँ, प्रोजेक्ट के लिए आइलिन रिस्पॉन्सिबल है या मैं? मुझे लगता है मैं हूँ।
मैं रिस्पॉन्सिबल हूँ, क्या प्रॉब्लम है?
जान, मुझे लगता है कैंपेन में एडवेंचर होना चाहिए, यंग लोगों को बहुत पसंद आएगा।
नहीं, यंग लोगों को रोमांस पसंद आता है, लेकिन प्लीज वो शब्द मत इस्तेमाल करना आइलिन, क्योंकि जब तुम उसे बोलती हो तो प्यार नजर ही नहीं आता।
मुझे इन सबसे कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं अपना काम करना चाहती हूँ। और जान, मैं जानती हूँ कि कस्टमर्स को क्या पसंद आएगा। ट्रस्ट मी।
क्यों ना हम क्लाइंट से ही पूछ लें।
हम क्लाइंट से ऐसे सवाल नहीं पूछ सकते जीजे।
हम क्लाइंट से ऐसे सवाल नहीं पूछ सकते।
आधे घंटे में मीटिंग है, मीटिंग रूम में मिलो।
अब तुम मीटिंग में देखना कैसे तुम्हें हराती हूँ।
वाओ, तो एडवेंचर हो जाए। I am ready.
नकचढ़ी खड़ूस, हे कहाँ जा रही हो? मेरे साथ कौन आएगा बोलो तो?
बिल्कुल बिल्कुल, मैं तो आपके साथ ही रहूंगी। चलिए।
चलो गाइस, सब लोग अपने अपने काम पर चलो। ऑफिस है ना, तो चलो काम करो। चलो अभी के अभी चलो।
क्या हुआ था?
अरे कुछ नहीं, वो वीडियो ऑटो मशीन कंपनी नई कार बना रही है तो उसका एक एड बनाना है। टारगेट ऑडियंस यंग जनरेशन है, तो उसकी थीम क्या होगी, रोमांटिक या एडवेंचर, इसको लेकर इन लोगों में बहस चल रही थी।
रोमांटिज्म भी।
दिमाग खराब हो गया सनम, दिमाग खराब है तुम्हारा, देख नहीं सकती तुम कंपनी की हालत। एक तरफ है डेरेन और दूसरी तरफ है एलिन, दिख रहा है ना बंटवारा हो गया है सब।
शांत हो जाओ मेरे यार। चलो आओ मेरे साथ एक एक चाय पीते हैं और मुझे अयहान के बारे में भी कुछ बताओ।
नहीं नहीं, उसका नाम मत लो यहाँ। नहीं नहीं सनम, बिल्कुल नहीं, मेरा मूड अभी ठीक नहीं।
तो फिर मैं मिस्टर जान के बारे में बात करती हूँ।